नमस्कार जी मेरा नामे मीनू में बताने जा रही हूँ खुबसूरती और सेहत तोनों के लिए वैस्ट है कॉस्टर आयन कॉस्टर यानि अरंडी का तेल कॉस्टर पौधे के बीजों से निकाला जाता है जिसे इस तेल का इस्तमार ब्यूटी और हेल्थ दोनों के लिए किया जाता है अगर आप इसका इस्तमार नहीं करते तो करना शुरू करें रंडी के तेल में मिनेरल्स, प्रोटीन, बिटामिन ई, एंटी फंगस और एंटी वेक्टेरियल गुड़ पाई जाते हैं इसमें omega 3 fatty acid भी मौझूद होते हैं, जो hair growth को तेजी से बढ़ाते हैं बहुत सारे लड़कियां बालों की ग्रोथ को बढ़ाना चाहते हैं hair growth सिर्फ सिर्के बालों से ही नहीं, बलकि पलकों और eyebrow की ग्रोथ से भी जुड़ी है इसके अलावा इसमें इसकीन की सूजन कम करने के भी बहुत सारे गुड़ है चलिए आज आज आपको इस तेल के अंगिनित फायदे सुनाते हैं आइबरो, पलकों और सिर्के बालों की ग्रोथ बढ़ाने के लिए कुछ बुंदे अरंडी के तेल की ले और इससे आइबरो और पलकों की मसाज करें ऐसे हलकों हाथों से सिर्की भी मसाज करें इससे हेर ग्रोथ बढ़ेगी किसी तरह की स्केन इंफ्रेक्शन जैसे कील, मुहासे, सूजन, सन बन के लिए इसका इस्तमाल करें पेरों में फंगस इंफेक्शन हो गई है तो इस तेल का इस्तमाल करें सिर्धर्द के दुरान भी इस तेल से मसाज करें डेंडर दूर करने के लिए भी कास्टर आयल बालों में लगाएं सिर्फ सौंदर के लिए ही नहीं, बलकि सेहत सम्मद भी इस तेल के बहुत सारे फायदे हैं डिब गरंती, अलसर, गुर्दे की पत्री, पाचन तंत्र की परशानी, मास में शरीर की अकड़न और जोडों की जूजन दूर करने में यह तेल फायदे मंद हैं अगर आपके आइबरो या पलको की ग्रोध कम हैं, तो इसके लिए यह नुश्का अपनाएं समगरी 20 मिली लीटर पैथेनाल, 30 मिली लीटर कास्टर आयल, 15 भूंद लेसुन का रास, बीदी, सारी समगरी को मिक्स करें और रात को सोने से पहले इस मिश्रन को आइबरो और पलको उपर लगाएं ऐसे आप रोज़ना करें, आइबरो और पलको की ग्रोध तेजी से होगी, धन्यवाद मेरे चैनल को सब्सक्राइब डेमिन करें